मधुबनी जिले के हरलाखी थाना क्षेत्र के बेला टोल गाँव में साधु के भेष में टेंपो से आए तीन ठग ने चौकीदार की पत्नी को नशीली दवा पिलाकर बेहोश कर दिया। उसके बाद कथित साधुओं ने बक्से से लाखों रुपए की जेवरात लेकर फरार हो गए। हालाँकि ग्रामीणों ने उक्त तीनों ठग समेत टेंपो चालक को पकड़कर पुलिस के सुपुर्द कर दिया है। घटना मंगलवार सुबह दस बजे की बताई जा रही है। प्राप्त जानकारी के अनुसार हरलाखी थाना क्षेत्र के चौकीदार बेला टोल निवासी विक्रम यादव ड्यूटी पर थे। इसी दौरान साधु के भेष में तीन लोग उनके घर गए और उनकी मां से बोले कि आपके जमीन पर ग्रह है, जिस कारण आपके पोते के साथ अनहोनी घटना घट सकती है। साथ ही कई प्रकार के झांसा देने के बाद महिला ने उनके बातों पर यकीन कर लिया। उसके बाद साधु ने एक गिलास में जल लाने को कहा, फिर जल में कुछ घोल कर कहा कि अपने पुत्र वधु को पिला दो, यदि मीठा लगा तो समझना कि सच में ग्रह है। उसके बाद साधु के द्वारा दिए गए पानी को विवाहिता ने पी ली और बताया कि पानी मीठा लगा। उसके बाद उन साधुओं ने एक गिलास पानी को सड़क के उस पार फेंक कर आने को सासू माँ से कहा। इधर चौकीदार की पत्नी रेणु देवी बेहोश हो गई थी। उसके बाद साधुओं ने बक्से को खोलकर एक बैग में रखे सोने का मंगलसूत्र, नथिया, झुमका, पायल समेत करीब दो लाख से अधिक का जेवरात लेकर टेंपो में बैठकर भाग निकले। इधर पानी फेंककर जब महिला वापस आई तो देखी कि पुत्र वधु बेहोश थी। उसके बाद चीख पुकार मच गई। वहीं आनन फानन में बेहोशी की हालत में महिला को इलाज के लिए एक निजी क्लिनिक में भर्ती कराया गया। वहीं कुछ ग्रामीणों ने बाइक से उन साधियों को खोजना शुरू किया और जहां बिशौल गांव में टेंपो से भाग रहे तीनों ढोंगी साधुओं को ग्रामीणों ने पकड़ लिया। उसके बाद जमकर मारपीट की गई। इधर सूचना मिलते ही हरलाखी थाना के एएसआई ध्यानी पासवान मौके पर पहुंच गए और टेंपो चालक समेत तीनों साधुओं को हिरासत में लेकर थाना ले गए। चालक समेत तीनों ढोंगी साधु के संबंध में बताया जा रहा है कि वे समस्तीपुर जिला के रहने वाले हैं। इस बाबत थाना अध्यक्ष मनोज कुमार ने बताया कि टेंपो को जब्त कर तीनों ढोंगी साधुओं के विरुद्ध आगे की कार्रवाई की जा रही है। बिहार मधुबनी से राजीव कुमार झा की रिपोर्ट, बीएनपी न्यूज।
घटना बाबा एलैए कि ने तऽ उएह बैठलैए दरवाजापर कहलकै पानि लाउ एक गिलास एक गिलास पानि देलकैए आ ओहिमे कथी दन घोरि देलकै कहलकै ग्रह है ई ई पी लू।
ई एकटा बड़का घटना भेलै बेला टोलमे हमरा चेला
पी लेलकै कनिआँ बेहोश भऽ गेलै मायके ओहि कातसँ गाड़ी अथी रोडसँ ओहि कात पानि फेकऽ लए भेज देलकै। ताले ट्रंकमे से चाभी लऽ लेलकै ट्रंकसँ गहनाके पोटरी लऽ लेलकै लऽ कऽ चलि गेलै।
की सब छलै गहनामे?
गहनामे छलै नथिया टीका मंगलसूत्र कानमे झुमका बौआके हनुमान जी काँड़ा बासलेट एते सामान पायल।
कएटा साधु छलैए?
तीन टा आ एगो टेम्पुल वाला चारि गो बुझू भऽ गेलै।
तीन टा अहाँके नाम की भेल?
रेखा देवी
कोन गाँव छै ई?
बेला टोल।